गोरकना थाने की पुलिस ने हत्या करने वाली दो अभयुक्तों को गिरिफतार किया है जिसके सम्मन्द में स्सपी डाक्टर गौरो गौरवर ने पुलिस लाइन के वाइट हाउस सभागार में प्रेस वारता करते हैं बताया कि मुख्बिर की सूचना पर दो अभयुक्तों को लुही बादार जनपत महाराज गंच के रूप में हुई है जिनके पास से घटना में परियुक तलवार एक मियान एक चाकू बरामत किया गया है SSP ने बताया कि 25 में की रात्री में थाना गोरकनाथ पर सूचना प्रात हुई कि दिविजे नगर वजिराबाद थाना गोरकनाथ में एक व्यक्ति की हत्या हो गई है इस सूचना पर पुलिस बल मौके पर पहुँची तो अफरोज अली पुतर सौरगी अन्वर अली अपने घर के अंदर बेड्रूम में फर्श पर लहुलहान पड़े हुए थे तथा गर्दन आधी कटी हुई थी जाँच से पाया गया कि मिर्टक का मकान चार फलोर का है ग्राउन फलोर पर मिर्टक अफरोज वा उसकी पत्नी साधिया रहते थे तथा उस पर तीनों फलोर किराये पर दिये गए थे साधिया वा अफरोज में अक्सर लड़ाई जगड़ा होता रहता था तथा यह तथ भी परकाश में आया कि साधिया की नजदीकिया अभी शेक चौधरी पुतर दिलीव कुमार निवासी रुदरपूर शिवनाथ ठाना कुलोई जनपत महाराज गंश से भी थी गटना वाले दिन रातरी में अभी शेक साधिया के घर पिछले दर्वादे से आया और करीब एक घंटे बाद पुना निकल कर चला गया उस समय अफरोज दावत खाने गया था रातरी में लगभग बारा बजे अभी शेक अपने दो अनसातियों इर्फान वा इर्शाद उर साधियों के साथ उपर गया तथा एक दो बार उपर नीचे आकर आहट लेता रहा उसके बाद रातरी में लगभग दो बजे तीनों अभी गड़ नीचे आकर अफरोज के कमरे में गए पूर जोजना के अनसार साधिया ने सारे दर्वादे खुले छोड़ रखे थे अभी शेक था उसके दोनों साथी इर्फान वा इर्शाद और दिल्शाद ने अफरोज के बेडरूम में जाकर चाकू तलवार से अफरोज की गर्दन काट कर उसकी हत्या करके घर के पिछले रास्ते से भाग गए घटना के समंद में मिर्टक के भाई की तहरीर सुचना पर थाना गोरखनाद पर मुकदमा पंजिकरित हुआ था जिनको गरिफतार कर जेल भेज़ दिया गया है गरिफतार करने वाली पुलिस टीम में गोरखनाद थाना परभारी विज्यानकर सिंग, हेड कांस्टेवल राजवेंद सिंग, कांस्टेवल दीपक सिंग यादो, महिला कांस् परशे जिनकी उमर थी और रेलवे में नौकरी करते थे, उनकी हत्या के समंद में रात में दो बज़े के आसपा सुचना मिली, जिसको की ततकाल पुलिस द्वारा घटना सल का निरिक्षन किया गया, घटना सल के निरिक्षन से बात पकाश में आई कि उनकी हत्या किसी धार अतियार से उनी के घर के अंदर उनी के बेडरूम में की गई है, ततकाल शब को पोस्ट मॉर्टम के लिए भेजा गया, परिसिती जन्र साक्ष के लिए फॉरेंसिक की टीम द्वारा एविडेंस इकठा किये गए, घर के बाहर और घर के अंदर कई CCTV कैमरा लगे थे, जिनकी फुटेज को सुरक्षित किया गया, मृत्तक के भाई द्वारा इसमें तहरीर दी गई जिसमें की मृत्तक की पतनी एक अन्य व्यक्ति को इसमें नामजद किया गया, और अग्यात के नाम भी लिखवाए गया, जिस तरह से घटना हुई थी, और घटना के समय पर क्योंकि उ परवलांस के माध्यम से और पूश्टाच के माध्यम से ये बात क्लियर हुई कि इस घटना में द्रतक की पतनी का मुख्य रोल है, उनकी पूश्टाच के अधार पर और अन्य साक्षों के अधार पर एक व्यक्ति अभिशेग जिसको की हिरासत में लिया गया, दोनों की को शामिल किया गया, अब शेक के दौरा दो अन्य व्यक्तियों को इस घटना में उसका साथ देने के लिए सहयोगवत उनको लाया गया, रात के समय पे इनके दौरा पहले से एक तलवार जो खरीदी गई थी, वो रात में बारा बजे इनके दौरा घर में एंट्री की गई, क्योंकि ये पहले से उसी घर में किरायदार था तो उपर जाकर के चिपा फिर एक से दो बजे की बीच में नीचे आकर के क्योंकि ये दर्वाजे मृत्तक की पत्नी द्वारा पहले से ही कोल के रखे गए थे बेडरूम में आकर के उसी तलवार से इस जो मृत्तक है उसके शरीर पर काफी वार किये गए और फिर आगे से गेट के ना जाकर के पीछे के गेट से इनके दोरा एक्जिट किया गया इस घटना में का कुलासा आज हुआ है जिसमें कि मृत्तक की पत्नी साधिया उसको गिरफतार किया गया है साथी साथ जो मुक्य अभिक्त इसका है अभिशेक उसको भी गिरफतार किया गया है इस घटना में दो अन्य लोग हैं जो भी फरार हैं जिसके लिए पुलिस की दवेश लगातार चल रही है इन दूनों को अरेस्ट करके जेल भेजा जा रहा है और इस घटना का सफल अनावरन इस टीम दोरह अविक्त है जो फरार है वो किस आदार के इनके साथ पैसे के लिए देखिए क्योंकि यह अविशेक उनके साथ काफी दिनों से मेल जो लुसका था उसके द्वारा ही उनको इस घटना में शामिल होने के प्रोसाइद किया गया इसके अतरिक्त उनकी गिरफतारी के उपरांत चीज़ें और क्लियर होंगी क्या उसका कारण रहा वो बाद में सा और अभी तक इसका कोई भी अपरादी के थेया सामने नहीं आया है एंगनीरिंग की त्यारी करता हैं इंटिरेंश एक्जैम जो होते हैं उसकी तैयारी पहले कोटा में रहके कर रहा था और अभी आने वाले दिनों पर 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 पुलिस पहुंच थी भटना की सूचना किस न झाल झाल